आज हम लोग बात करेंगे WordPress 5.8 के बारे में हाई गाईज मेरा नाम ही प्रिपेश आटवानी यहां पर में वेबोस्तिंग और WordPress एलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं आज हम लोग बात करने वाले WordPress 5.8 के बारे में इसका stable version लाउंच हो गया है कौन-कौन से important changes है जो आपको पता होने चाहिए और क्या आपको इसको अभी upgrade करना चाहिए कि नहीं सब कुछ बात करेंगे आज के इस वीडियो में तो यहां पर मैंने WordPress 5.8 को install कर दिया है जो इसमें सबसे पहला change है वो है कि अब आप लोग विजिट्स पे ब्लॉक को add कर सकते हैं विजिट्स पर भी यूज कर सकते हो यहां पर कुछ नए blocks आए जिसमें सबसे important है query loop block इसमें basically यह होता है कि आप लोग अपने blog post को यहां पर show कर सकते हो query loop यहां पर मैं अपनी blog post को show कर सकता हूं यहां पर मैं इसको choose कर देता हूं and then इसके बाद कौन सी post type है वो मैं decide कर सकता हूं और क्या-क्या चीज़े मुझे यहां पर डाल ली है किस-को डालना है कौन सी category का मुझे चाहिए वो सारी चीज़े यहां पर आप लोग फिल्टर कर सकते हो तो basically अपने blog post के यहां पर दिख यहां पर इस तरीके से यहां पर आपको नेस्टिंग इसकी दिखेगी फिर यहां पर image filters आ गए हैं अगर आपको image के ओपर कुछ colors लगाने हैं filter करना है। इसको तो यहां पर duotone फिल्टर करके मैं इसको यहां पर change कर सकता हूं इसको black and white कर सकता हूं इसको colorful कर सकता हूं इस तरीके से कुछ and अगर मुझे इसको as a cover photo बनाना है तो उनल डाल सकता हूं, इसके ओपर text डाल सकता हूं Datext over image को से इस तरीके से wyов जाएगा तो मैं आपर सिलेक्ट कवर कर सकता हूं फिर यहां पर इंटरनेट एक्स्प्लोरर 11 का सपोर्ट चला गया है वर्डप्रेस 5.8 से एंड वेपी का भी सपोर्ट आ गया है अब आप लोग यहां पर वेपी की इमेज को अपलोड कर सकोगे इसको आप लोग डायरेक्ली कनवर्ट नहीं कर सकते हो कि आपने जेपीज डाल दियो और वह आपको अपने अंड से अपने अपर कर सकते हो वर्डप्रेस पर और एक जो सबसे इंपोर्टेंट चेज हुआ है वो यह है कि वर्डप्रेस 5.8 के उपर आपको यहां पर टेम्प्लेट एडिटर भी देखने को मिल जा यहां पर मैं एक नए cvart कर देता हूं रेम लच टेम्प्लेट तो इस यहां से आप जियसे बना सकते हो कि वह पर पोस कैसे दिखेगी संब्सक्र Bism nagền करते सब्सक्राइबples में श्चल्रा हूं दिखनी चाहिए कि नहीं दिखनी चाहिए for example मैं चाहता हूं कि टाइटल के नीचे यहां पर डेट भी आए तो डेट का मैं यहां पर ब्लॉग डाल सकता हूं यह रहा पोस्ट डेट तो फिर यहां पर डेट आ जाएगी यहां पर टाइटल आ गया कि वह फुल साइट एडिटिंग फीचर धिरे धिरे लिया है वर्ट्प्रेस के अंदर जैसे कि अलिमेंटर काम करता है वैसे ही वर्ट्प्रेस भी यहां पर ग्यूटन बग की मदद से करने की कोशिश कर रहा है इसके कुछ मेन अपडेट अगर आपको इसके बारे में और जानना है तो किस्टा पर यहां पर डेटेड अर्टिकल मिल जाएगा में दोनों के लिंक निचे देडिय। इस्रिय देँगा, वहाँ पर डालके रखा हैं अब मेरी क्या ओपीनियन है इसके बार में इसके बार में इसको अपडेट कर लेना अभी यह 5.8 है 5.8.1 आजाएगा बहुत जल्दी तो उसमें जितने भी बग्स रहेंगे उसको फिक्स कर दिया जाएगा इस बेटर कि एक हथे बाद आप लोग इसको यहां पर अपडेट करो तो अगर आपको वीडियो अच्छ लगए तो तुसको तम्झाप देजीएगा चानल को सब्स्राइब कर लिजीएगा और इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए और इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हुआ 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 है